तो हाई दोस्तो डबलेवी रेसलमीनिया 38 को लेके बहुत बड़ी न्यूस सामने आ रही है और वो न्यूस यह है कि दफिन डबलेवी रेसलमीनिया 38 में रेटान आ सकते हैं फिन ने ये टीस कर दिया है और लगभक ये गैरेंटी दे ही दिये कि वो रेसलमीनिया में रेटान आएंगे अब फिन ने क्या क्या बोला है और अगर फिन रेटान आएंगे तो किसकी मैच में रेटान आएंगे और क्या करेंगे ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आके तक जो देखे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरू कीजेगा और में चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलियेगा तो आएए दोस्तों आप करते वीडियो को शुआ और जानते के फिंड रिसलमीनिया में कैसे और क्यो रिटन आएंगे दफिंड का आखरी मैच हुआ था रेंडी ओटन के साथ उसके बाद से दफिंड डबलवी से चले गए थे तब से लेकर अब तक डबलवी फैंस इंतजार करें के दफिंड कब रिटन आएंगे और दफिंड कब डबलवी में मैच करेंगे लेकिन अब डबलवी फैंस के इंतजार की घरी हो चुकी है खतम और दफिन्ट ने ये टीस करते हुए बता दिया कि वो WV में रिटन आने वाले है अभी फिन्ट है वहीं डैलास में यहाँ पर रिसल मीनिया 38 हो रहा है तो इस खबर को देखते के साथ सब कोई को ये लगा कि शायद फिन्ट रिटन आने वाले है जब फिन्ट से इंटर्वी लिया गया तो फिन्ट ने ये बोल दिया कि मुझे सप्राइस को खतम करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और मैं इस सप्राइस को बिल्कुल भी खतम नहीं करूँगा कि मैं WV में रिटन आ रहा हूं या नहीं लेकिन Фिन्स ने अपने हिंस में बहुत कुछ बोल दिया और ये बता दिया कि वो रिटन आने वाले है। दफिन ने कहा कि ये आफ़ता उनके लिए बहुत अच्छा और इस हफते में उनके WB करियर में बहुत कुछ होगा दफिन ने कहा कि वो फाइट करने के लिए फिजिकली और मेंट्री दोनों तरीके से बहुत जाधा फिट है और इतने ज़्यादा फिट तो दफिन अपने करियर में कभी भी नहीं थे जिते वो आज फिट है दफिन ने अपने फिटनेस का राज बताते हुए ये बोल दिया है कि वो WB में कभी भी रिटन आ सकते हैं अब सवाल है कि फिन रिटन आएंगे कहां और क्या करेंगे देखी दोस्तों अगर आप लोगों को याद होगा तो मैं बताता हूँ कि फिन जब लाज बाज बाज चैंपियन बने थे तब उनसे टाइटल चीना था रोमरेक्स थे और तब रोमरेक्स रिटन आयते हैं और रोमरेक्स ने फिन को हरा के फिन से टाइटल चीना था लेकिन अब बारी दफिंड की है फिंड रोमरीक्स और ब्रॉकलिसर के मैच में रिटन आ सकते हैं रोमरीक्स और ब्रॉकलिसर के मैच में सबसे जाद है चांसे जही है कि रोमरीक्स ब्रॉकलिसर को हरा के अपने टाइटल को बचा लेंगे और उसके बाद हमें देखने के लिए मिलेगा दफिंड वसे रोमारेक्स का मैच क्योंकि ब्रॉकलिसर के बाद रोमारेक्स के अगले अपोनेंट बनेंगे दफिंड या यह भी हो सकता है कि Romainix और Brock Lesher के match में The Finn बीच में ही आके Romainix के पर attack कर दे जिसके वाज़े से Romainix अपना title हार जाए क्योंकि ये तो simple है दोस्तों कि जब तक Romainix के साथ कोई controversy नहीं होगी तब तक Romainix हारेंगे देगी तो WrestleMania में ये controversy हो सकती है यह रुमरीक्स के साथ जिससे रुमरीक्स अपने टैटल को हार जाए या तो यह भी हो सकता है कि बरॉकले से रुमरीक्स को हरा के नियू अन्डिस्पेट रुट्टूर्ण बन जाए और उसके बाद फिन आपकर ब्रॉकलेस को चैलिंज कर दे देर में WB के नेक्स अपडेट के साथ थैंक यू एंड गुडबाई